बसंत पंचमी कब है, जाने सही डेट, पूजन विधि, शुभ मुहूर्त और मां सरस्वती की जन्म की कथा। ये वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। मां सरस्वती की कृपा आप पर हमेशा बनी रहेगी। बसंत पंचमी का त्योहार इस बार चौदह फरवरी बुधवार को मनाया जाएगा। ये त्योहार हर साल माघ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन भक्तजन माता सरस्वती की पूजा अर्चना करते हैं और सुख समृद्धि के लिए उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। माघ माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी या पांचवी तिथि को बसंत पंचमी का त्योहार मनाया जाता है। इस बार बसंत पंचमी चौदह फरवरी बुधवार को मनाई जाएगी। बसंत पंचमी से बसंत ऋतु का आरंभ भी होता है। धार्मिक मान्यतानुसार बसंत पंचमी के दिन मां सरस्वती अवतरित हुई थी। ज्योतिष के मुताबिक बसंत पंचमी का दिन काफी शुभ माना जाता है, इसलिए इस दिन को अबूझ मुहूर्त के तौर पर भी जाना जाता है। इस दिन पीले रंग का वस्त्र पहनकर पूजा करना भी शुभ होता है। तो आइए जानते हैं कि बसंत पंचमी किस शुभ मुहूर्त में मनाई जाएगी। बसंत पंचमी पूजा विधि। नंबर एक, बसंती पंचमी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें। नंबर दो, उसके बाद माता सरस्वती की मूर्ति साफ चौकी पर स्थापित करें। नंबर तीन, इस दिन पीले वस्त्र धारण करके ही पूजा करना चाहिए। नंबर चार, माता सरस्वती की वंदना करें और भोग लगाएं। नंबर पाँच, अंत में माता सरस्वती की आरती करें और प्रसाद वितरित करें। बसंत पंचमी शुभ मुहूर्त। हिंदू पंचांग के अनुसार माघ शुक्ल पंचमी तिथि को बसंत पंचमी मनाई जाती है। बसंत पंचमी तेरह फरवरी को दोपहर दो बजकर इकतालीस मिनट से शुरू होगी। समापन चौदह फरवरी को दोपहर बारह बजकर नौ मिनट बजे तक रहेगी। इस दिन सरस्वती पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह सात बजे से लेकर दोपहर बारह बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। सरस्वती पूजा के लिए सिर्फ साढ़े पाँच घंटे का समय रहेगा। उदयातिथि के अनुसार इस बार बसंत पंचमी चौदह फरवरी यानी बुधवार को ही मनाई जाएगी।
देवी सरस्वती की जन्म कथा। प्राप्त जानकारी के अनुसार ब्रह्मा जी ने जगत की रचना की और मां सरस्वती के आशीर्वाद से जगत का विकास हुआ। पुराणों में वर्णित है कि ब्रह्मा जी के मुख से एक सुंदर स्त्री, जिन्हें हम मां सरस्वती के नाम से जानते हैं, का जन्म हुआ। कहते हैं कि जैसे ही मां ने वीणा का स्वर छेड़ा, संपूर्ण जगत आनंद विभोर हो उठा। शायद यही वजह हो कि मां की वीणा को सभ्यता के विकास के साथ जोड़कर देखा जाता है। हम उस दिन को वसंत पंचमी के रूप में जानते हैं। इसके साथ ही दुर्गा नवमी के दूसरे दिन भी मां सरस्वती की पूजा का विधान है। देवी मां को ज्ञान, साहित्य, कला और स्वर की देवी माना जाता है। सो कला के साधकों के जीवन में वसंत पंचमी व दुर्गा नवमी दोनों का विशेष महत्व है। सरस्वती माता की जन्म की कथा। मां सरस्वती को शांत स्वभाव की देवी कहा गया है। उनके चार हाथों में से एक में माला, दूसरे में वेदों को दिखाया गया है और दो अन्य हाथों में मां ने वीणा धारण की हुई है। मां को श्वेत रंग अतिप्रिय है। इनके गले में श्वेत रंग की माला है तथा इनके वस्त्र भी श्वेत हैं। देवी सरस्वती का वाहन मोर है। सरस्वती जी का परिवार। सरस्वती पुराण के अनुसार सरस्वती जी का जन्म ब्रह्मा के मुख से हुआ था। देवी सरस्वती के अद्भुत रूप को देखकर ब्रह्मा जी ने उनसे विवाह कर लिया। अब ब्रह्मा जी और देवी सरस्वती के पुत्र को स्वयंभू मनु के नाम से जाना जाता है। मान्यता ये भी है कि अपनी ही पुत्री से विवाह करने की वजह से ब्रह्मा जी की पूजा अन्य देवों की तरह नहीं की जाती है। इसे इस प्रकार भी देखा जा सकता है कि जीवन यदि संगीतमय हो तो आनंद से कट जाता है, अन्यथा बोझ प्रतीत होता है। ब्रह्मा जी यदि जीवन हैं तो माँ सरस्वती संगीत हैं। इन दोनों से जीवन संगीतमय है। देवी सरस्वती माता का मंत्र श्रीं ह्रीं सरस्वत्यै स्वाहा, ओम ह्रीं ह्रीं सरस्वत्यै नमः। मंत्र साधना के लिए किसी योग्य विद्वान का परामर्श अवश्य लें। देवी सरस्वती से जुड़ी महत्वपूर्ण बातें। सरस्वती जी का विवाह अपने पिता ब्रह्मा जी से हुआ माना जाता है। देवी सरस्वती स्वर और विद्या की देवी हैं।